नमस्ते। आज मैं आप लोगों के सामने एक सुझाव रखना चाहता हूँ। आप लोग हर साल कहीं ना कहीं पिकनिक मनाने गए होंगे या कोई लोग पिकनिक मनाते हैं। हर पिकनिक स्पॉट में एक कॉमन चीज़ देखने मिलेगा, वो है उस एरिया का garbages. Mainly thermocol plate, thermocol cup, use and throw glass, HDP coated paper plate, paper cup and paper glass. हम लोग सब पिकनिक मनाते हैं, अपना खुशी मनाते हुए वापस घर चले जाते हैं। और ये जो thermocol plate उधर हम छोड़ के आ जाते हैं, उसको गाय, बकरी और मुर्गा ये सब खाते हैं। वेरी रिसेंटली मैंने एक पिकनिक स्पॉट विजिट किया था, तो मैंने देखा उस पिकनिक स्पॉट को लगभग एक छोटा सा गांव था, दो thermocol plate उधर गिरा था और एक मुर्गा विद इन टेन मिनट्स उसको खा लिया। जैसे कि आप लोग जानते हैं, ये जो thermocol plate है, ये जो पेपर कप और पेपर ग्लास है, ये ना हमारा पेट में ना इन मासूम जानवरों के पेट में डाइजेशन होता है, बल्कि ये सब अगर वो खा लेते हैं तो उनका स्टोमक नहीं तो intestine में ब्लॉकेज करेगा और ये ब्लॉकेज जब भारी हो जाएगा तो ये लोग मर जाते हैं। तो मेरा आप लोगों को एक सुझाव है, अनुरोध है कि आप कहीं भी पिकनिक करने के लिए जाएं, पिकनिक ख़त्म होने के बाद ये सब जो गार्बेजेस है उसको उठा के near by municipality dumping yard में डाल दें। अगर ये नहीं कर सकते हैं तो एक छोटी सी बात कीजिए, ये सबको इकट्ठा करके उसको जला दो, सो that ये जो मासूम जानवर हैं उसको ना खा पाएँ और उनका ये क्रूएल डेथ ना हो। ये मेरा बात था जो आपको बोल दिया। You decide what to do. Thank you. जय हिंद।